नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही खास है, बहुत महत्वपूर्ण है उन सभी महिलाओं के लिए जो माँ बनना चाहती हैं, जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहती हैं। चाहे आपको कितनी भी परेशानी आ रही हो, कई सालों से आप ट्राई कर रहे हो, प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पा रही, आप माँ नहीं बन पा रही हैं, तो ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत जल्द कंसीव कर पाएंगी, ये मेरा दावा है। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, आपकी जो सबसे ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन आती है कि मैम मेरा ovulation ट्रैक नहीं हो पा रहा है, सिम्टम्स फील होते हैं, फिर भी ovulation पता करने के बाद, कॉन्टेक्ट बनाने के बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है, तो इस वीडियो में मैं आपको कोई लक्षण नहीं दिखाने वाली हूँ। इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकली आपको बताने वाली हूँ, दिखाने वाली हूँ कि आपको ovulation का पता कैसे लगाना है, वो कौन सा राइट समय है जब आप गर्भधारण कर सकती हैं और आपका एग टोटली तैयार है प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए। I really hope इस वीडियो से पहले आपने ऐसी कोई भी वीडियो नहीं देखी होगी। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, आप जल्द से जल्द माँ बन जाओगे। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना फ्रेंड्स, और जो भी नए व्यूवर्स हैं जरूर चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे ही मोर लेटेस्ट और इंफॉर्मेटिव वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें। आइए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए ovulation का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन जिनकी रेगुलर पीरियड साइकिल है उन्हें तो ovulation का पता चल जाता है, कभी-कभार नहीं भी चलता है, और जिनकी अनियमित है उनके लिए तो ये समस्या और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप कैसे अपने ovulation का पता लगाएंगे? प्रैक्टिकली कोई सिम्टम्स नहीं फील हो रहे हैं, बहुत सारी महिलाओं को सिम्टम्स नहीं पता लगते हैं, बहुत सारी महिलाओं को सिम्टम्स दिखाई देते हैं कि मैम लोअर एब्डोमिनल में क्रैम्प हो रहा है, मुझे तो डिस्चार्ज भी हो रहे हैं, मुझे सिम्टम्स फील हो रहे हैं ovulation के, मेरा बॉडी टेम्परेचर भी बढ़ा हुआ है, हमने कॉन्टेक्ट भी बनाया फिर भी हमारा नहीं हो पाया सक्सेसफुल प्रेगनेंसी कंसीव। मैम इसके पीछे क्या रीजन है, ovulation कैसे पता लगाएं? ऐसे कई सारे आपके सवाल हैं, तो आज सभी सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे और सारी डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगी। फ्रेंड्स देखिए, वैसे तो मार्केट में ovulation kit अवेलेबल होता है जिससे आप बहुत ही आसानी से पता कर सकते हैं कि आपकी ovulation कब होने वाली है, लेकिन जो नॉर्मल ovulation kit होता है इसमें केवल एलएच की मात्रा का पता लगता है, एलएच की मात्रा का पता लगता है जिसकी वजह से आपकी ovulation संभावित कब होने वाली है ये मालूम पड़ता है। लेकिन आज मैं आपको डिजिटल ovulation kit के बारे में बताने वाली हूँ जिससे कि आप बहुत ही आसानी से एग्जैक्ट अगर 24 घंटे में आपकी ovulation होने वाली है या 36 घंटे में होने वाली है या फिर 4 दिनों में होने वाली है, ये सारी जानकारी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी फ्रेंड्स। और ये 99.9% बिल्कुल सही रिजल्ट देता है और साथ ही साथ इस समय अगर कांटेक्ट में रहोगे तो कभी भी रिजल्ट फेल नहीं होगा, आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर पाओगे। इससे पहले काफ़ी सारी महिलाओं के मन में ये डाउट आ रहा होगा कि ovulation क्या होता है।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि ovulation क्या होता है। ovulation एक ऐसी प्रक्रिया है जब किसी भी महिला के प्रेग्नेंट बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, हाईली रहते हैं। ये फर्टाइल पीरियड होता है महिला का और हर महिला के पीरियड स्टार्ट होने के बाद ये चौदहवें दिन पे आता है या फिर जो संभावित डेट होती है आपकी पीरियड आने की, उसकी 12 से 13 दिन पहले ये प्रक्रिया आपके शरीर के अंदर होती है। इसमें क्या होता है, आपकी ओवरी यानी अंडाशय से एक स्वस्थ अंडा निकलता है जिसकी साइज अच्छी होती है, क्वालिटी अच्छी होती है और जो कि आपको माँ बनाने में बहुत ही अहम रोल निभाता है, वो आता है फिलोपियन ट्यूब्स में। महिला के शरीर के अंदर रिप्रोडक्टिव सिस्टम में दो ट्यूब्स होते हैं, राइट लेफ्ट किसी भी साइड से ये एग आता है और इस एग की जो आयु होती है वो केवल 12 से 24 घंटे की होती है। तो ये बहुत ही जटिल होता है, अगर इस समय आपने कांटेक्ट नहीं बनाया तो आप प्रेगनेंसी नहीं कंसीव कर पाएंगे। और आपके जो हस्बैंड के सेल आपके शरीर के अंदर आते हैं वो करीब 72 यानी 72 घंटे तक जीवित रहते हैं। इसलिए आपका ovulation जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ovulation के 24-36 घंटे पहले या 2-3 दिन पहले भी कांटेक्ट में रहते हो तो आप प्रेग्नेंट बन सकते हो। और यदि आपकी जब ovulation हुई है उसके 12 घंटे के दौरान भी आप कांटेक्ट में रहते हो तो आप प्रेग्नेंट जल्द से जल्द बन सकते हो। लेकिन यही जानना काफ़ी ज़्यादा टफ होता है कि आपकी ovulation कब हो रही है। तो चलिए आज हम जिस चीज़ के बारे में जानने वाले हैं वो प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाती हूँ और बताती हूँ कि कैसे आपको क्या करना है और कैसे कैसे चेक करना है और जल्द से जल्द माँ बनने के लिए आपको ये उपाय कब से ट्राई करना है।
फ्रेंड्स, इनिटू फर्टिलिटी मॉनिटर एक स्मार्ट कनेक्टेड डिवाइस होता है जो कि आपको बहुत ही आसानी से ये बता सकता है कि आपकी ovulation कब होने वाली है। इस डिवाइस की खास बात यही है कि जिन महिलाओं के पीरियड रेगुलर नहीं होते हैं उनके फर्टाइल डे कब आने वाली है, ovulation कब स्टार्ट होने वाली है, ये बहुत ही सही रिजल्ट आपको बता देता है ताकि आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस और भी ज़्यादा हाईली हो जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि इनिटू फर्टिलिटी मॉनिटर की जो बॉक्स आती है किट की, वो कुछ इस प्रकार की होती है। इस बॉक्स के अंदर आपको एक डिवाइस दिया जाता है जो कि स्मार्टफोन कनेक्टेड डिवाइस होता है। यहाँ पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने के लिए कार्ड भी दिए जाएंगे, आप इसे भी पढ़ के देख सकते हो कि इसे कैसे यूज़ करना है। ये डिवाइस जो है ये कुछ इस प्रकार का दिखता है, इसे हम अभी साइड में रखेंगे। साथ ही साथ इनिटू फर्टिलिटी मॉनिटर के 10 स्ट्रिप्स आते हैं जो कि आपको रेगुलर बेस पे 10 डेज काम आने वाले हैं बेहतर रिजल्ट को चेक करने के लिए। ये स्ट्रिप्स को मैं आपको निकाल के बता देती हूँ। इस बॉक्स में आपको साथ ही साथ एक कंटेनर भी दिया जाएगा जिसमें कि आपको आपका यूरिन का सैंपल कलेक्ट करने में आसानी होगी।
फ्रेंड्स, इनिटो फर्टिलिटी मॉनिटर एक बहुत ही अच्छा जरिया है जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी बहुत टाइम से कंसीव नहीं हो रही है वो करना चाहती हैं। मैंने भी ये खुद पे प्रयोग किया है और ये बहुत ही बेहतरीन है, बेस्ट रिजल्ट देता है फ्रेंड्स, तो आप बिल्कुल इसे यूज़ करें। इस तरीके के जो स्ट्रिप्स आएंगी इसे साइड में रख लेना है, क्योंकि ये स्मार्टफोन कनेक्टेड डिवाइस है तो अभी आपको इसे आपके मोबाइल से कनेक्ट करना होगा, जिसके लिए जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको सबसे पहले इनिटो फर्टिलिटी मॉनिटर के एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। आप आपके मोबाइल पे सिंपली प्ले स्टोर में जाएंगे, यहाँ पे इनिटो फर्टिलिटी मॉनिटर टाइप करेंगे और वहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे एप्लीकेशन को। जब आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे साइन अप का ऑप्शन आएगा और आपसे कुछ इनिशियल इंफॉर्मेशन मांगे जाएंगे, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपकी एज कितनी है, आप कितने समय में प्रेगनेंसी चाहते हैं, आपकी प्रीवियस कोई मेडिकल हिस्ट्री है, आपने इससे पहले कोई ट्रीटमेंट करवाया है या फिर आपको कोई भी डिजीज़ है, तो आप सारी बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप कर देंगे। जैसे ही आप फिलअप करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं, वैसे ही आपको क्यूआर कोड स्कैन करना होता है, जो कि आप इनिटो फर्टिलिटी मॉनिटर के डब्बे पे आपको मिल जाती है। क्यूआर कोड स्कैन करते ही आपका मोबाइल इनिटो फर्टिलिटी मॉनिटर एप्लीकेशन से कनेक्ट हो जाता है। देन उसके बाद जिस दिन आपका फर्टाइल रेंज या फिर आपके ovulation स्टार्ट होने वाले हैं, उसी दिन आपको इससे नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा। जब फ्रेंड्स आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा, वैसे ही आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है और आपको मॉर्निंग का यूरिन सैंपल ले लेना है। आपको एक स्ट्रिप्स निकालनी है और करीब 15 सेकंड के लिए यूरिन में इस स्ट्रिप को डुबा के रखना है। ये ध्यान रखना है कि आपके स्ट्रिप्स प्लास्टिक में टच ना हो, बिल्कुल स्ट्रेट रहे। 15 सेकंड के बाद आपको यूरिन से स्ट्रिप्स बाहर निकालना है और फिर इस कैप को निकाल लेना है जो पीछे भाग में लगी हुई है, और इस कैप को फिर गीले भाग में जहाँ पे यूरिन डुबोया था उस पे बैठा देना है। देन आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपका मोबाइल लेना है और जो इनिटो फर्टिलिटी मॉनिटर डिवाइस है, इस डिवाइस को आपके फ़ोन पे इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है, कनेक्ट कर लेना है। देन जब आप ये स्टेप फॉलो कर लेंगे तो आपको फिर क्लिक का ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट का। आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है और साइड में इस डिवाइस के आपको स्ट्रिप्स को कनेक्ट करना है, जो स्ट्रिप आपने यूज़ किया है आज यूरिन का सैंपल लेके।
जब ये स्ट्रिप आप इसमें इंसर्ट करेंगे तो आपको करीब बेहतर रिजल्ट के लिए पाँच मिनट रुकना होगा। इसके बाद आपको तीन रिजल्ट शो होंगे, पीक फर्टिलिटी, हाई फर्टिलिटी और आपको लो फर्टिलिटी।
तो फ्रेंड्स, पहला रिजल्ट आपको शो होगा लो फर्टिलिटी। लो फर्टिलिटी का मतलब होता है कि इस समय अगर आप इस दौरान कांटेक्ट में रहते हैं आपके पार्टनर के साथ तो फिर आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस कम हैं। सेकेंड आपको शो होगा result high fertility. High fertility का मतलब होता है कि अब आपके बॉडी के अंदर एस्ट्रोजन की मात्रा अच्छे से बनने लगी है और ये आपका फर्टाइल रेंज है, तो इस समय आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं और आपके तीन चार दिनों के अंदर ovulation स्टार्ट होने वाले हैं, तो आपको एक दिन छोड़ करके कांटेक्ट में रहना है। इसके बाद फ्रेंड्स थर्ड रिजल्ट शो होगा पीक फर्टिलिटी। पीक फर्टिलिटी का मतलब ये होता है कि अब आपके बॉडी के अंदर एलएच हार्मोन और एस्ट्रोजन हार्मोन दोनों अच्छे लेवल पे पहुंच चुकी है और अब आपका ovulation बहुत ही नज़दीक है, इवन 24 या 36 घंटे में ही होने वाला है, तो आपको आज और कल दोनों दिन कांटेक्ट में रहना है जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए। ये डिवाइस बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करती हूँ आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी भी कंसीव कर पाएंगे। इस वीडियो में हमने जाना है कि ovulation कब आपको ट्रैक करना है, कैसे ट्रैक करना है और ovulation के दौरान ही आपको प्रेग्नेंट बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। जिन महिलाओं के इनरेगुलर पीरियड है वो भी काफ़ी आसानी से इस डिवाइस के थ्रू आपके ovulation का पता लगा सकती हैं और जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हैं। तो I really hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना आपके फ्रेंड्स में भी, और चैनल को Subscribe ज़रूर कर लेना। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट बार मिलेंगे एक अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।